Hello everyone, Pinkakinu's kitchen में स्वागत है आपका। कैसे हो आप सब? मैं एकदम बढ़िया हूँ और बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ फिर से। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको वेजिटेरियन सारी recipes मिल जाएगी और बहुत ही बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन की हुई, तो आप भी घर पर ईजीली इसे बना सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे जो ग्रीन मूंग होती है, लीली मूंग, उसको मैंने अंकुरित कर दिया है और स्प्राउट बना दिया है। आप चने या फिर किसी का भी उपयोग कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं स्प्राउट से बनी हुई जितनी भी recipes है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मिक्सचर ग्राइंडर में हमें ले लेना है Sprouts, उसमें डालना है लहसुन, इसमें डालना है ब्लैक पेपर, सॉल्ट, हींग, करी पत्ते और ग्रीन चिली। आप अपने हिसाब से ग्रीन चिली का बैलेंस कर सकते हो अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो। अब यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक डालकर इसमें दही ऐड करेंगे। ये नॉर्मल घर का बना हुआ दही है, खट्टा दही नहीं है। तो बस इसमें अभी थोड़ा सा यानी आधा ग्लास इतना पानी ऐड कर कर हम बैटर रेडी कर देंगे। जो अंकुरित मग होते हैं ना, उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो अगर आप वेजिटेरियन हो ना तो आप ज़रूर से इसे अपने डाइट में ऐड करिए। जो नॉर्मल मूंग है उसमें तो फ़ायदे है ही, लेकिन आप गूगल कर देना, जब आप उसी मग को अंकुरित करते हो ना तो उसके फ़ायदे और बढ़ जाते हैं। और मग को अंकुरित करना भी काफ़ी आसान है, उसको बस पानी में भिगो के रखना है और ओवरनाइट रखोगे ना तो दूसरे दिन वो अपने आप उसमें से अंकुरित हो जाएंगे। पानी निकाल कर हमें छन्नी में रख देना है, यानी पाँच घंटे मैंने पानी में रखा था, उसके बाद इसे छलनी में निकाल दिया था और फिर ढककर रखा था ओवरनाइट। तो सुबह ये इतने बढ़िया अंकुरित हो चुके हैं। तो करीबन ढाई सौ ग्राम जितने मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं Sprouts, तो बस इसी की हम रेसिपी बना रहे हैं। यहाँ से मैं ये बैटर में से एक कप जितना चुरा रही हूँ, क्योंकि मैं उसकी रेसिपी आपको बाद में बताऊंगी। तो ये मैंने निकाल दिया है। अब जो मेन बैटर है उसका हम बनाएंगे। तो यहाँ से बेसिकली हम Sprouts की इडली और Sprouts के ढोकले बना रहे हैं। तो इडली स्टैंड को मैं ग्रीस कर रही हूँ तेल से और इसी बैटर से हम बना लेंगे हमारी इडली। देखिए इसमें मैंने कोई भी आटा नहीं यूज़ किया है, ये सिर्फ Sprouts का बना हुआ बैटर है। ना मैंने इसमें चने का आटा लगाया है, ना मैंने इसमें सूजी ली है, ना ही मैंने चावल का आटा, कुछ भी नहीं लिया है। आप अगर बाइंडिंग के लिए कुछ लेना चाहते हो तो भी ज़रूरत नहीं है। इतनी हेल्दी बनाने वाले ना रेसिपी सिर्फ स्प्राउट के, तो आप एंड तक ज़रूर से देखना। अब यहाँ पे हम इडली और ढोकला बना रहे हैं, इसलिए मैं इसमें इनो डाल रही हूँ करीबन आधी छोटी चम्मच जितना। अब ये सोडा थोड़ा एक्टिव हो जाए तभी हम इसको फटाफट से बैटर में मिक्स कर देंगे और रेडी कर देंगे। ढोकले और इडली के लिए मैंने इसमें इनो डाला है, जो एक कटोरी पहले मैंने चुरा कर साइड में रखा था, उसका मैं डोसा बनाने वाली हूँ और वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो इसके लिए मैंने इनो इसमें कुछ भी नहीं डाला है। तो फटाफट से इडली स्टैंड को हम ग्रीस कर देंगे और इसकी इडली बना देंगे। देखिए इतनी हेल्दी और ब्रेकफास्ट के लिए बेस्ट रेसिपी होती है।
और अगर आप बच्चों को भी खिलाना चाहते हो ना तो उनको भी पता नहीं चलेगा कि ये Sprouts की इडली बनी हुई है। हमने कलर कुछ भी नहीं डाला है तो थोड़ा सा ये ग्रे टाइप कलर लगेगा क्योंकि ये सिर्फ मूंग का बना हुआ है, इसलिए। आप मूंग की जगह पे आप अगर स्प्राउट में चने ऐड कर सकते हो, आप मठ ऐड कर सकते हो, जो भी दालें आप जो आपको अंकुरित करना चाहते हो, जैसे जैसे कि मग, मठ, चना, तो उन सभी को आप इसमें ऐड कर सकते हो। मैंने सिर्फ ग्रीन मूंग का उपयोग किया था। तो करीबन ये तीन जनों के लिए मैं बना रही हूँ, तो मैंने ढाई सौ ग्राम मूंग का उपयोग किया था। और नमक और मिर्च आप अपने हिसाब से टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हो। तो इडली स्टैंड मैंने रेडी कर दिया है और 10 मिनट मैं मीडियम टू लो फ्लेम में इसे स्टीम करूँगी। अब ये मैंने एक ग्रीस की हुई थाली है और इसमें मैं ढोकले बना रही हूँ। ये भी बनाना काफ़ी आसान है। ग्रीस की हुई थाली में हमें बैटर को पौर कर कर बैटर को थोड़ा टैप कर देना है। अब जो बैटर में सोडा थोड़ा अगर नीचे थम जाए तो इसे थोड़ा सा आप मिक्स कर दो, उसके बाद आप यूज़ कीजिए। और फिर इसे डालकर हमें थोड़ी सी टैप करनी है थाली और ऊपर से हम डालेंगे इसमें रेड चिली। रेड चिली डालने से इसका थोड़ा फ्लेवर आता है और अच्छा लगता है ढोकले में। अब इसे भी हम 10 मिनट स्टीम करेंगे हमारे नॉर्मल स्टीमर में, तो ये अच्छे से ये भी स्टीम हो जाएगी। तो मैं दिखा रही हूँ आपको जैसे कि इडली स्टीम हो चुकी है। ये ज़्यादा फूलेगी नहीं क्योंकि हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब ये मैं ढोकले की डिश आपको दिखा रही हूँ, ये भी साइड बाय साइड रेडी हो चुकी है और साइड से किनारी इसकी छूट जाएगी, यानी आपको पता चल जाएगा। वैसे भी अगर आप चाकू डालकर भी चेक कर सकते हो इसमें कि ये स्टीम हुई या नहीं, अंदर से कच्चा ना रहे। तो इडली निकाल कर हमें तुरंत नहीं निकालनी है, थोड़ी सी रूम टेम्परेचर में हो जाए फिर चम्मच से आप आसानी से इसे निकाल देंगे। तो छोटी छोटी मेरी इडलियाँ सारी रेडी हो चुकी है। अब आप चाहो तो इसे ऐसे ही खा सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें तड़का दूंगी ताकि इसका थोड़ा टेस्ट बढ़ जाए और मज़ेदार सी हो जाए। और अगर आप तड़के देकर इसे टिफ़िन में ले जाते हो ना तो वैसी की वैसी रहती है लंबे समय तक और बहुत ही मज़ा आता है इसको चटनी के साथ खाने में। मैंने इसे सर्व किया था कोपरे की चटनी के साथ, जो हम नॉर्मल साउथ इंडियन चटनी खाते हैं उसी के साथ। तो ये देखिए तड़के के लिए मैंने यहाँ पे नॉर्मल पैन में दो चम्मच जितना ऑयल डाल दिया है, राई, ज़ीरा, तिल और करी पत्ते। अब अच्छे से तड़का लग जाए इसके बाद हम इसमें इडली डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। मिक्स करते समय आप देख सकते हो कोई भी इडली टूटी नहीं है, इडली परफेक्टली स्टीम हो चुकी है। तो आपको 10 मिनट तक तो इडली को स्टीम करना है और उसके बाद रूम टेम्परेचर में आ जाए तब उसे निकाल कर इस तरह से तड़का देना है। तो आसान है ना, स्टेप बाय स्टेप अगर आप एग्जैक्टली उसे फॉलो करोगे तो आप भी मेरी तरह एग्जैक्टली इसे बना सकते हो। तो इडली अच्छे से कोट हो चुकी है, मैं इसे निकाल रही हूँ। अब बारी आती है हमारे ढोकले की। तो ढोकले की प्लेट भी हम निकाल देंगे, साइड में रख देंगे।
और उसे हम देखेंगे, आप साइड की किनारी है सारी छूट चुकी है, यानी ढोकला भी परफेक्टली रेडी है। अब मैंने जो गरम-गरम तड़का इस पे भी बना दिया था सेम पैन में, तो बस उसे भी हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे पूरी प्लेट में। मेक श्योर आपको पूरी प्लेट में हमें इसे तड़का स्प्रेड करना है, तो ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए, किनारियों तक चला जाए और ये बिल्कुल भी सूखा ना लगे ढोकला। और हमें फटाफट से इसे कट कर देना है। मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप में ढोकले का जो शेप होता है उसी को कट कर दिया है और अब हम इसे निकाल देंगे। ये इतना मॉइस्ट होता है ना, इतना सॉफ्ट होता है, जैसे ही आप इसे तोड़ कर खाओगे ना तो मज़ा आ जाएगा। तो आपको लगेगा कि आपने कुछ बढ़िया सा बना लिया है और काफ़ी हेल्दी है ये, गिल्ट फ्री आप पूरा प्लेट खा सकते हो और आपको बिल्कुल भी हैवी नहीं लगेगा। ये डाइजेशन में भी बेस्ट होता है और Sprouts के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो बस इस तरह से कोपरे की चटनी यानी कि नारियल की चटनी के साथ गपागप जल्दी जल्दी खा जाइए। अब जो मैं बता रही हूँ और एक चीज़ जो भी मेरी फेवरेट है, जो मैंने चुरा कर कटोरी रखी थी ना, उसका मैं ये मिनी डोसा बना रही हूँ। देखिए ये भी बनाना काफ़ी आसान है। तो डोसे के तवे को इस तरह से गर्म कर देना है, पानी इसके ऊपर मार देंगे, छिटक देंगे और जो पहले हम थोड़ा सा ऑयल लेकर इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। जैसे हम डोसा बनाते हैं वैसे ही सेम प्रोसेस करना है। और फिर जो हमने बैटर चुरा के रखा था ना कटोरी में, इसमें मैं थोड़ा सा यानी एकदम थोड़ा सा आधा ग्लास जितना पानी ऐड करूँगी और ये जो बैटर है उसे थोड़ा सा ऊपर नीचे कर कर पतला कर देंगे, क्योंकि ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है ना, और जो मूंग का था तो हमने और कुछ नहीं डाला था इसमें। तो फटाफट से इसे थोड़ा सा पतला कर देंगे और आप चाहो तो इसमें और सॉल्ट अगर आपको कम लगे तो इसमें ऐड कर सकते हो। अब तवे पे इसको इस तरह से हम स्प्रेड कर देंगे और अभी हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा हम इसे नीचे से कुक होने देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम रखना है गैस का, काफ़ी हाई फ्लेम नहीं रखना है। पहले हमें तवा गरम कर देना है और फिर हमें इसके बाद बैटर लगाने के बाद तवे को हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे रखना है। अब दो मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से आप देख सकते हो बीच से बबल आने लगे, यानी ये बीच से पक चुका है। अब इसमें मैं एक चम्मच जितना तेल डाल रही हूँ किनारियों पे। आप चाहो तो इसमें मत डालो, फिर भी ये निकलेगा, चिपकेगा नहीं बिल्कुल भी। अब ऊपर से मैं यहाँ पे कटी हुई प्याज डाल रही हूँ, कटे हुए छोटे टमाटर डाल रही हूँ। आप चाहो तो पनीर डाल सकते हो, इसमें चीज़ डाल सकते हो, आप कोई भी ऊपर अपनी मनपसंद टॉपिंग या फिर सब्जी इसमें ऐड कर सकते हो। चाट मसाला डालना मत भूलना क्योंकि वो एक्स्ट्रा फ्लेवर देता है। तो बस रेडी है और आसानी से निकल जाता है और अच्छे से बनकर रेडी हो जाता है। तो इस प्रकार से आप ये भी बनाकर देखो एक बार मेरे कहने पे। और हाँ, रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे शेयर करना, कमेंट करना और हाँ, लाइक ज़रूर से करना। ऐसी ही नई नई हेल्दी और super delicious tasty vegetarian recipes आपको इस चैनल पर मिल जाएगी, तो आप मेरे साथ ज़रूर से जुड़ना। मुझे भी मज़ा आता है आपके साथ कनेक्ट होने में और ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी आपके साथ शेयर करने में। Thank you, thanks for watching.